हेलो दोस्तों आपका स्वागत एक नए वीडियो में आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ OPPO Reno 8T 5G में किस तरह से स्मार्ट साइड बार आप ओपन कर सकते हो और चला सकते हैं नुश्कार दोस्तों मैं हुरोजे स्वाल आप देख रहो टेकनिकल आर्जम दोस्तों आज हम आपको बताने वाला हूँ स्मार्ट साइड बार के बारे में अगर आप अपने मोबाइल के स्क्रीन पे चाहते हो अपनी साइड बार को ओपन करना किस तरह से आप अपने मोबाइल में साइड बार ओपन कर सकते हैं Sidebar अपनी मोबाइल के screen पर आप चालो करते हो तिस से क्या क्या फायदा होगा है दोस्तों अगर आप मालने जी अपनी mobile पर कोई वीडियो देख रहा है पिचर देख रहा हो अगर चाहते हो कि Sidebar में SCREENSORTE का ओप्षण आ जाएगा आपकी mobile के 받고 Be आपके mobile के screen पे sidebar आप जैसे open करते हो तो आपके mobile के screen पे show करना शुरू हो जाएगा बहुत सारे option इसमें दिया हुआ है और जितना चाहे उतना option आप इसके अंदर add कर सकते add करने का भी option आता है फिर आप अपने screen पे अपने हिसाब से इसमें setting कर सकते हैं और जो चाहे वो कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों आपको अपने mobile का setting open करना होगा setting open करने के बाद नीशे slide करेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा conventional tool conventional tool के अंदर आपको मिल जाएगा sidebar का option तो दोस्तों चलिए आपको लेके चलते mobile के setting में और आपको किस तरह से आपको अपने mobile मेंиваем दनतो सबस्काइब aconतों सोब्सकाति से और सबस्काइब do चलिए क्ताइब जोस्तों अभेजिए उडिने उप्याई इनके स्वीजिवा स्यक्राव जाएं रो तीनों और आपको अपने मोबाईल में आन करसे स्ァ Brake दिखनाु प्लाल मैं इसको आफ कर दिया ओंगां earliest in में प्रूब्ल में इसको पिर से अन करवारा और इससे आपको भी आपके मोबाईल में इसको औरो अपटेजियल करने के बाद आपके मोबाइल में साइड बार इसी परकार से काम करना सुरू हो जाएगा देख रहे हैं स्क्रीन शोट का दे रहा है बहुत सारा option इसके अंदर आपको मिल जाएगा आप कुछ भी काम करते रहे है अपने मोबाइल में और यह sidebar आपकी मोबाइल में आ जाएगा जिसके जरीए आप बहुत सारा double काम आप अपने मोबाइल में कर सकते हो picture देखते हुए भी और कोई भी मतलब ऐसे message कर रहे हो आपका sidebar हमेशा आपकी screen पर रहेगा आप उसको इधर उधर जैसे चाहे अपने screen पर उसे set कर सकते हैं और भी अलग भी mode में उसे change कर सकते हैं तो दोस्तों यह video कैसा लगा comment करके बते हैं यह video अच्छा लगा तो like कीजे चैनल को subscribe कीजे और share कीजे ऐसा ही video आपके लिए लाते रहेंगे बहतरीन video एक बार comment जरूर कीजे मिलते दोस्तों next video में thank you so much